उम्र 60 की और वजन 260 किलो बैंगलूर के जुवैदा के लिए यही मोटापा मुसीबत बन गया था बहुत तकलिफ होती थी मंजय बहुत तकलिफ होती थी एक कमरे में बिस्तर फरी ही समट गयी थी दुनिया बिस्तर से हिलना डुलना भी मुश्किल हो गया था बिस्तर पर लेटे लेटे थमने लगी थी सांसे शरीर में आधी रह गई थी आक्सीजन की मात्रा आखों से गाइब हो गई थी नीद बेखरारी रात तमम नीद नहीं किलती भूत तकलिफ होती थी मजे घर में मोटा पा बन गया था जी का चंजाल छूट रही थी जीने की आस बेंगलूरू के स्पताल ने भी खड़े कर दिये थे हाथ लेकिन हमदाबाद में एक ओपरेशन ने बदल दी दुनिया अब अच्छा है यहां आई न तब से क्या भी तकलिफ नहीं नीन हो रिये दस दिन में घड़ गया साठ किलो वजन अब दाक्तर साब मझे अच्छी करी मैं अभी जरे रोज जीची हो यह है सरजरी का कमार जी हां साठ की उमर में वजन 260 किलो कुछ ऐसा ही हाल था बैंगलोर की जुबैदा का जुबैदा का वजन उनकी जंदगी पर भारी पड़ रहा था लेकिन एक अनूठी सरजरी ने जुबैदा की जंदगी में नई आस डगाई लेकिन यह सरजरी करना इतना असान भी नहीं था ओपरेशन के लिए 260 किलो वजनी जुबैदा को बैंगलोर से एहमदाबाद लाया गया वो भी अम्बूलेंस में सड़क के रास्ते क्या है पूरी खासियत इस सरजरी की देखे इस रिपोर्ट में बैंगलोर की जुबैदा के लिए एहमदाबाद के डॉक्टर भगवान बन गए डॉक्टरों ने दी 260 किलो की जुबैदा को नई जिन्दगी सिर्फ 10 दिनों में घटा दिया 60 किलो वजन जुबैदा के लिए ये किसी चमतकार से कम नहीं है लेकिन आज से महीने भर पहले तक ये मोटापा जुबैदा के जिन्दगी का सबसे बड़ा दुश्मन बना हुआ था चलना फिरना उठना बैठना सब कुछ मुश्किल हो गया था जिन्दगी जहननुम बन गई थी साथ साल की उम्र में ही जिन्दगी का साथ छूटने से लगा था इस हालात में जुबैदा को अस्पता ले जाना भी कम मुश्किल ना था आखिर बैंगलोर के एक अस्पताल में जुबैदा को इस जानलेवा मुटापे से निजात दिलाने का भरोसा मिला किसी तरह से 260 किलो की जुबैदा को अस्पताल पहुंचाय गया लेकिन तीर महीने के बाद आखिरकार अस्पताल ने भी हाथ खड़ी कर दिये अब जुबैदा की हालत दिनों दिन खराब होती जा रही थी इस बीच जुबैदा के घरवालों को एहमदाबाद के एशियन बैरार्टिक सेंटर के बारे में पता चला उन्हें आखरी उम्मीद दिखी यहां के डॉक्टरों से संपर किया गया डॉक्टरों ने भरोसा दिया कि बैरियार्टिक सरजरी के जरीए जुबैदा का वजन कम किया जा सकता है लेकिन इसके लिए जुबैदा को एहमदाबाद लाना पड़ेगा यहां सबसे बड़ी दिक्कत यहां थी कि 260 किलो की जुबैदा को एहमदाबाद तक कैसे पहुँचा आए जाए जबकि उसकी हालत बहुत खराब थी यहां तक की बैंगलोर के एर एम्बूलेंस सर्विस ने भी जुबैदा को एहमदाबाद शिफ्ट करने से मना कर दिया आखरकार घरवालों ने जुबैदा को सटड़क के रास्ते ले जाने का फैसला किया उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया और एम्बूलेंस के जरिए बैंगलोर से 1500 किलोमेटर दूर एहमदाबाद पहुचाए गया अब जुबैदा को एहमदाबाद लाए गया है तो उनकी हालत और बिगर चुकी है जब पेशिंट को मैंने देखा तब पेशिंट की कंडिशन सच में बहुत खराब थी अब खराब कंडिशन क्या होती अगर इसको डिफाइन करें तो पेशिंट के फेफड़े काम नहीं कर रहे थे उसका दिल काम नहीं कर रहा था, उसके पास ब्लेट प्रेशर नहीं था, उसके किड़नी काम नहीं कर रहे थी, डाइबेटीज बहुत हाई था और पेशिंट की ऐसी हालत थे कि पेशिंट एक शब्द नहीं बोल सकता था, बिस्तर पे हिल नहीं सकता था पेशन्ट की हालत बहुत खराती अगर उसकी कोई ट्रीटमेंट उसके नहीं की जाती तो शायद उसको की जिन्दगी बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब एहमदाबाद में डॉक्टर फोरण जुबैदा की हालत सामाने बनाने में जुट गए। 20 दिनों तक उन्हें डॉक्टरों के एक पैनल के निगरानी में रखा गया, इलाज शुरू हुआ, सबसे बड़ी चुनोती थी, जुबैदा की हालत सामाने की जाए ताकि उनकी सर्जरी हो सके। और प्रेशन का फैसला किया, लेकिन 260 किलो की जुबैदा की सर्जरी भी किसी चुनोती से कम नहीं थी. शायद ये जुबैदा की जीने की चाहत ही थी कि डॉक्टरों ने इस जटिल ऑपरेशन को अंजाम दिया. महीने भर पहले जो जुबैदा चल फिर नहीं सकती थी, अब इस काम्याब ऑपरेशन ने उन्हें आज दी है फिर से जिन्दगी जीने की. एमदबाद की डॉक्टर्स ने जुबैदा की जो सर्जुरी की है वो कोई नहीं नहीं है. उस सर्जुरी को पहले भी कई भारी वजनी मरीजों पर किया जा चुका है, लेकिन जुबैदा का मामला थोड़ा अलग था. दरसल, बेरियाटिक सर्जुरी पहली बार किसी 260 किलो वजनी शक्स पर की गई है और जुबैदा की ऑपरेशन में कई और मुश्किले भी थी. इसलिए लग था क्योंकि उसका वजन 260 किलो पहुँच गया, उसकी जिन्दगी सिर्फ बिस्तर बढ़ी सिमट गई थी और ये वजन उनकी जान के लिए खत्रा बन गया था. डॉक्टरों के मताबिक जुबैदा ऐसी सर्जुरी कराने वाली सबसे वजनी महिला है. और ये इनकी जिन्दगी वापस मिल जाएगी, हर्ट का कंडिशन अब काफी बेटर है, लंग्स के कंडिशन काफी बेटर है, किड्नी तो अल्मूस्ट नॉर्मल हो चुकी है, डाइबिटिस जा चुका है इनका, जो इनको डाइबिटिस भी काफी था, तो मुझे लगता है जिन्दगी पूरी बहुत अच्छे से इनको मिलेगी, और अराम से जी पाएगी, फिर ये डर नहीं लगा रहेगा कि कुछ भी हो सकता है इनको इस ओपरेशन में मरीज के पेट में पाट छोटे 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 छेत किये जाते हैं, और फिर मरीज के जठर को काट कर छोटा कर दिया जाता है, इसके बाद छोटी आत को काट कर उसका एक सिरा जठर से जोड़ दिया जाता है, यानि सरल शब्दों में कहें, तो मरीज के श इस सरजरी में जुबैदा की खुराक लेने की शमता को घटा कर 700 कैलरी कर दिया गया यहाँ पर यह बात अच्छे से समझनी चाहिए कि शरीर में कहीं से भी फेट निकाली नहीं है लेकिन स्रमक में चेंज करने के बाद कैलरी इंटेक कम हो जाएगा इस उपरेशन के बाद 6 महीने के अंदर मरीज के वैजन में काफी कमी आने लगती है वैजन करीब 40 किलो तक कम हो जाता है इस उपरेशन के बाद मरीज को ज्यादा दिनों तक अस्पताल में रहने की भी जरूरत नहीं होती उपरेशन के सिर्फ तीन दिनों बाद ही मरीज सब काम पहली की तरह कर सकता है लेकिन जुबैदा का केस थोड़ा अलग था उनका वजन तो तेजी से घटा यानी दस दिनों में करीब 60 किलो लेकिन ज्यादा वजन और खराब हालत की वजह से उन्हें अस्पताल में ज्यादा दिन तक रुखना पड़ा वेट लॉस के लिए हम सोचे तो 260 किलो से करीब 110-115 किलो तक वेट होगा मतलब बाकी का वेट लॉस होगा और साथ में ब्रिधिंग क्यापैसिटी उसकी काफी हद तक इंप्रूव होगी क्योंकि जब वो होस्पिटल में आये थे तब ऑक्सिजन सेचुरेशन 60% रहता था इस ओप्रेशन के बाद मरीज को खान पान का ध्यान रखना पड़ता है यानि जबैदा को उन सब चीजों से परहिज करना होगा जो वजन बढ़ाते हैं इस ओप्रेशन के सबसे अच्छी बात ये है कि ये ओप्रेशन स्रक्षित होता है ओप्रेशन में मरीज को कोई टाके नहीं लगाने पड़ते सिर्फ शरीर में छोटे छोटे पांच छेद करने पड़ते हैं और सिर्फ कुछ घंटों के अंदर ही ओप्रेशन पूरा हो जाता है मरीज को बार बार ओपरेशन करानी की भी जरूरत नहीं पड़ती और ना ही लंबे समय तक दवाई खाने के जरूरत होती है धीरे धीरे मरीज का वजन कम होता जाता है निर्णे कपूर इंडिया टीवी एहम दबाद